नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, इन solved paper की सीरीज़ में मैं आपके लिए air force y group का इंग्लिश का solved paper लाया हूँ। दोस्तों, यहाँ पर आपके लिए 2017 का solved paper है। दोस्तों, इससे पहले भी मैं आपको कुछ solved paper करा चुका हूँ, जो कि दोस्तों पूरी तरह एक्सप्लेन्ड है। दोस्तों, मैं उसको आपको वीडियो के लिंक के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर आप उसको देख सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को पूरी देखें ताकि आप एयरफोर्स के question paper के पैटर्न को समझ सकें। तो दोस्तों, आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप एक पेन और कॉपी ले लीजिए। आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दिया हुआ है, choose appropriate synonym for the word alert. दोस्तों, अलर्ट का हमें सिनोनिम बताना है, यानी दोस्तों जस्ट उसकी सिमिलर मीनिंग बतानी है। दोस्तों, अलर्ट मतलब होता है सावधान। क्या होता है दोस्तों? सावधान। इसका जो दोस्तों सिमिलर मीनिंग होगा वो होगा दोस्तों विजिलेंट। क्या होगा दोस्तों? विजिलेंट। विजिलेंट मतलब भी दोस्तों सावधान होता है। दोस्तों, ये अदर ऑप्शन का मतलब कि हम बात कर लेते हैं। तो दोस्तों दिया हुआ एक्टिव। एक्टिव मतलब होता है दोस्तों सक्रिय। विगर मतलब होता है दोस्तों शक्ति। एजर मतलब होता है दोस्तों अधखुला, यानी कि दोस्तों आधा खुला। जैसे कि she left the door ajar, मतलब कि दोस्तों उसने दरवाज़ा जो आधा खुला छोड़ दिया। इस एग्जाम्पल से दोस्तों आप समझ सकते हैं कि she left the door ajar मतलब कि उसने जो है दरवाज़ा को आधा खुला छोड़ दिया। एजर मतलब क्या होता है दोस्तों? आधा खुला, यानी कि आधा खुला। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड है, दिया हुआ है दोस्तों choose appropriate antonym for the word official. दोस्तों हमें एंटोनियम बताना है, यानी कि दोस्तों जस्ट अब उसका अपोजिट वर्ड किसका? ऑफिशियल का। दोस्तों <clears throat> ऑफिशियल मतलब होता है दोस्तों आधिकारिक या सरकारी, आधिकारिक या सरकारी। दोस्तों इसका जो जस्ट अपोजिट हो जाएगा, मतलब कि जो प्राइवेट हो, जो निजी हो, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों अदर ऑप्शन का मतलब कि हम बात कर लेते हैं। तो दिया हुआ है दोस्तों ऑथोरिटेटिव। ऑथोरिटेटिव मतलब होता है दोस्तों आधिकारिक, यानी कि दोस्तों ऑफिशियल का सिमिलर मीनिंग हो जाएगा। प्रिकली मतलब होता है कांटेदार, और प्रेविनेंट मतलब होता है दोस्तों पूर्ववर्ती, जिसे पहले का कहते हैं दोस्तों। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों हमें क्वेश्चन नंबर थर्ड दिया हुआ है, वन वर्ड से क्वेश्चन पूछा हुआ है दोस्तों हमारा। तो दोस्तों दिया हुआ है A decision taken by the votes of all, मतलब कि दोस्तों एक ऐसा फैसला जो कि सभी के वोटों से लिया गया हो, उसको क्या कहते हैं दोस्तों? आप देख सकते हैं आपके पास चार ऑप्शन हैं। अगर आप दोस्तों सोच रहे हैं ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है तो दोस्तों आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं। रेफरेंडम जो होगा दोस्तों इसका सही आंसर होगा दोस्तों। दोस्तों रेफरेंडम मतलब ही होता है, इसका मतलब होता है जनमत संग्रह। क्या होता है दोस्तों? जनमत संग्रह, मतलब कि एक ऐसा फैसला जो कि सभी के वोटों से लिया गया है, उसको कहते हैं रेफरेंडम। आइए दोस्तों अदर ऑप्शन के मतलब की भी हम बात कर लेते हैं। तो दिया हुआ दोस्तों फ्रेंचाइज। दोस्तों फ्रेंचाइज मतलब होता है सुविधा। क्या होता है दोस्तों? सुविधा। इलेक्शन मतलब होता है दोस्तों चुनाव, और रिडंडेंसी मतलब होता है दोस्तों फालतूपन। क्या होता है दोस्तों? फालतूपन। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर फोर है नरेशन से दोस्तों हमारा क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो दोस्तों दिया हुआ है question, Manish said I may go to Delhi tomorrow. दोस्तों ये हमारा डायरेक्ट नरेशन में दिया हुआ है, इसको इनडायरेक्ट नरेशन में बदलना है। तो दोस्तों आप एक चीज़ यहाँ पे देख सकते हैं, डायरेक्ट नरेशन में जो हमारा टुमारो दिया हुआ है, इसको जब हम लोग इनडायरेक्ट नरेशन में बदलते हैं तो इसको द फॉलोइंग डे में करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं सिर्फ ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, ऑप्शन ए और ऑप्शन नंबर डी फिर गलत हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि इसमें चेंज नहीं किया हुआ है। दोस्तों हमारे दो ऑप्शन बचे हैं बी और सी। तो दोस्तों आर आप एक चीज़ यहाँ पे और देख सकते हैं, रिपोर्टिंग वर्ब मनीष सैड जो दी है यहाँ पे है, इसके बाद दोस्तों हमारा कोई ऑब्जेक्ट नहीं दिया हुआ है, तो इसको दोस्तों हम टोल्ड में नहीं बदल सकते, लेकिन ऑप्शन नंबर बी में बदल दिया हुआ है, मनीष टोल्ड मी दे दिया हुआ है, तो ये भी गलत हो गया था दोस्तों। तो हमारा आपका सही जो आंसर बचा वो बचा ऑप्शन नंबर सी। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों हमारा वॉइस से क्वेश्चन है, दिया हुआ है दोस्तों they will look after you well. Voice से दोस्तों हमारा एक्टिव वॉइस में दिया हुआ है, इसको हमें पैसिव वॉइस में बदलना है दोस्तों। एक्टिव वॉइस से दोस्तों पैसिव वॉइस बदलने के पाँच नियम हैं। तो दोस्तों पहला ये है कि ऑब्जेक्ट एज सब्जेक्ट, यानी कि ऑब्जेक्ट को दोस्तों सब्जेक्ट की तरह यूज़ करो। दोस्तों हमारा ऑब्जेक्ट क्या दिया हुआ है इसमें, यू है दोस्तों। क्या दिया हुआ है दोस्तों, यू दिया हुआ है, तो यू को हम सब्जेक्ट की तरह यूज़ करेंगे, तो सब्जेक्ट हमारा क्या आ जाएगा, पहले यू आ जाएगा दोस्तों, यानी कि ऑप्शन नंबर ए गलत हो गया, ऑप्शन नंबर ए में नहीं दिया, ऑप्शन बी और सी डी में दिया हुआ है। फिर उसके बाद दोस्तों हम यूज़ करेंगे हेल्पिंग वर्ब का। तो दोस्तों हमें हेल्पिंग वर्ब दी हुई है, विल दी हुई है, ये हमारा फ्यूचर इंडेफिनिट है, इसका हम टेबल के हिसाब से विल बी यूज़ करेंगे तो हो जाएगा यू विल बी.
दोस्तों फिर उसके बाद हम यूज़ करेंगे, हमेशा दोस्तों यूज़ करेंगे third form of main verb, यानी कि दोस्तों मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म का हम सदैव यूज़ करेंगे। तो दोस्तों हमारी लुक दिया हुआ है, लुक थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी, लुक्ड हो जाएगी। दोस्तों हो जाएगा यू विल बी लुक्ड। अभी तक तो सही चल रहा है दोस्तों तीनों में, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद आएगी क्या दोस्तों, देखिए दोस्तों एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, विल के बाद हमने बी का क्यों यूज़ किया दोस्तों। देखिए विल के बाद अगर हम बी का नहीं यूज़ करेंगे, क्योंकि विल के बाद दोस्तों देखिए सुनिए, विल के बाद सदा दोस्तों वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। क्या आती है दोस्तों, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। अगर विल के बाद हम बी न लगा डायरेक्ट लुक्ड ला देंगे, मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म ला देंगे तो गलत हो जाएगा सेंटेंस। इसलिए दोस्तों हमने बी का इस्तेमाल किया हुआ है। पैसिव वॉइस जब इसको हम बनाते हैं बी का इसीलिए हम इस्तेमाल करते हैं इसका दोस्तों। दोस्तों यू विल बी लुक्ड हो गया। इसके अब आगे आ जाएगा आफ्टर वेल, जो कि दोस्तों ऑप्शन नंबर बी में भी नहीं दिया हुआ है, सी में भी नहीं दिया हुआ, ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ। और उसके बाद दोस्तों हम बाय का यूज़ करते हैं, बाय का यूज़ किया और फिर ऑब्जेक्ट एस सब्जेक्ट जो दिया रहता है दोस्तों उसको हम ऑब्जेक्ट में यूज़ करते हैं। तो सब्जेक्ट क्या दिया दोस्तों, दे दिया हुआ है, इसका ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा, देम। यही दोस्तों हमारा सही आंसर है। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है a cat and dog life, इसका मतलब बताना है दोस्तों। दोस्तों हम सभी जानते हैं एक कैट और डॉग हमेशा क्या करते हैं, झगड़ते रहेंगे, देखेंगे आप हमेशा क्वारल करते रहते हैं, झगड़ा करते रहते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो आप देख सकते हैं। अगर आप दोस्तों सोच रहे हैं ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। एक ऐसी ज़िंदगी दोस्तों जो कि झगड़े से भरी हुई, लड़ाई झगड़े से। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन जो दिया हुआ है दोस्तों वो हमारा एरर से क्वेश्चन है। किससे दोस्तों, एरर से क्वेश्चन दिया हुआ है दोस्तों। अगर इस दोस्तों इसमें कोई एरर नहीं है तो हमें नो एरर चुनना हुआ है। तो आइए दोस्तों पढ़ते हैं क्वेश्चन को। दिया हुआ है Mohan plays at the tabla whenever he is in tension, मतलब मोहन तबला पर खेलता है जब वो टेंशन में होता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें क्या एरर होगा। अगर आप सोच रहे हैं दोस्तों कि ऑप्शन नंबर बी में गलती है तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी में गलती है। बी में गलती ये है दोस्तों, यहाँ पे तबला के पहले जो एट दिया हुआ है, एट द, वहाँ पे एट द की जगह पे दोस्तों ऑन द होगा। यहाँ पे ऑन द होगा। मोहन किस पे खेलता है दोस्तों, तबला पर खेलता है। एट दोस्तों हम स्पेसिफिक टाइम जब बताते हैं, स्पेसिफिक चीज़ें एकदम तब यूज़ करते हैं ना दोस्तों, यहाँ पे ऑन द होगा। मोहन खेलता है किस पर, तबला पर खेलता है जब वो टेंशन में होता है। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट दिया हुआ है स्पॉट द मिस स्पेल्ड वर्ड. दोस्तों हमें मिस स्पेल्ड वर्ड बताना है, यानी कि दोस्तों इसमें हमें चार वर्ड दिए हुए हैं, उसमें कोई स्पेलिंग में गलती दी है किसी के वर्ड में, उसको हमें चुनना है। दोस्तों आप देख सकते हैं अगर आप सोच रहे हो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी में गलती है तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं दोस्तों, यही आपका सही आंसर है। दोस्तों यहाँ पे जो डी के बाद जो ई दिया हुआ है ना, वहाँ पे ई ना होकर ए होगा। क्या होगा दोस्तों? ए होगा। दोस्तों यहाँ पे अकॉर्डेंट जो होगी इसकी सही स्पेलिंग अकॉर्डेंट होगी। इसका जो मतलब अगर हम बात करें दोस्तों होता है इसका मतलब समान या सुसंगत। अदर ऑप्शन की भी दोस्तों हम मतलब की बात कर लेते हैं। दिया हुआ है दोस्तों मैन स्लॉटर। मैन स्लॉटर मतलब होता है दोस्तों नर हत्या। क्या होता है दोस्तों? नर हत्या। और आउटरेजियस मतलब होता है दोस्तों अपमानजनक। क्या होता है दोस्तों? अपमानजनक। और फियर्सनेस दिया हुआ है, इसका मतलब होता है दोस्तों निर्दयता। क्या होता है दोस्तों? निर्दयता। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन दिया हुआ है। दोस्तों हमें जंबल वर्ड से क्वेश्चन पूछा हुआ, हमें दोस्तों ये दिया हुआ है पी क्यू आर एस, इसको हमें प्रॉपर ऑर्डर में दोस्तों करके बताना है दोस्तों। तो दोस्तों देख लीजिए दोस्तों जो भी सेंटेंस है वो या तो रोजर से शुरू होगा या तो दोस्तों सिंस 2003 से शुरू होगा। ये तो दोस्तों डाउट वाली बात है, लेकिन एक चीज़ आप ध्यान दे सकते हैं कि यहाँ पे एक ऑप्शन तो पहली बात तो नहीं होगा, अभी कट जाएगा, क्योंकि दोस्तों या तो रोजर से शुरू होगा या तो सिंस 2003, या तो पी वाले या फिर आर। तो दोस्तों ऑप्शन बी तो होगा ही नहीं, इसमें एस से शुरू किया है, क्योंकि दोस्तों प्रीपोजिशन से कभी शुरू नहीं होगा, एट से गलत हो जाएगा सेंटेंस। और दोस्तों एक चीज़ आप और ध्यान दे सकते हैं कि सिंस जो है ना, या तो हम लोग उसको सबसे पहले यूज़ करेंगे या तो सबसे आखिरी में यूज़ करेंगे दोस्तों, है ना दोस्तों। तो हमारा देखिए किस में दिया हुआ है पहले और आखिरी में। आखिरी में अगर हम ध्यान दें तो सिर्फ ऑप्शन नंबर बी में ही दिया हुआ है, जो कि दोस्तों गलत है पहले ही से, क्योंकि प्रीपोजिशन यूज़ कर दिया है पहले। तो यानी कि सिंस हम पता चलता है कि हम इसको पहले यूज़ करेंगे, तो पहले किस में दिया हुआ है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी और डी में दिया हुआ है, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर ए भी गलत हो गया। और दोस्तों एक बात और पता चल लेती है कि सिंस 2003 के बाद हमेशा इसके बाद क्या आएगा, सब्जेक्ट आएगा, यानी कि रोजर आएगा, एक सब्जेक्ट है, इसलिए आर के बाद दोस्तों आएगा पी। तो किस ऑप्शन में दिया हुआ है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है दोस्तों, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। तो दोस्तों हमारा पूरा सेंटेंस बनेगा, since 2003 Roger Federer has taken 7 titles at the grass court grand slam followed by Novak जोकोविच 3। मतलब कि दोस्तों 2003 से रोजर फेडरर को जो है 7 टाइटल्स मिले हैं at the grass court grand slam पर, जो कि फॉलोड हैं दिया एक नाम दोस्तों नोवाक जोकोविच 3। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं।
दोस्तों हमारा question number ten to fifteen हमें दोस्तों फिल द ब्लैंक्स से दिया हुआ है दोस्तों। दस से लेकर पंद्रह तक हमें ब्लैंक दिए, उसको हमें भरना है। ऑप्शन दिए हुए हैं दोस्तों। आइए दोस्तों पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन को। दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन दिया हुआ है distribute twelve mangoes dash three boys. दोस्तों बारह मैंगो को बांटना है तीन लड़कों में। कौन सा यूज़ होगा दोस्तों इसमें देख सकते हैं आप। अगर आप दोस्तों ऑप्शन नंबर डी सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं दोस्तों, एमंग भरेगा इसमें। दोस्तों एमंग का प्रयोग दोस्तों दो से अधिक व्यक्तियों के लिए होता है, दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए होता है दोस्तों। और जबकि बिटवीन का यूज़ दोस्तों हम सिर्फ दो को बताने के लिए करते हैं दोस्तों। तो इसलिए यहाँ पे दोस्तों तीन लड़के हैं तो इसलिए हम एमंग का यूज़ करेंगे। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर इलेवन दिया हुआ है हमें, how dash money do you earn. दोस्तों देख लीजिए क्या सही होगा। इसमें जो दोस्तों सही आंसर होगा वो होगा दोस्तों आपको ऑप्शन नंबर बी मच। दोस्तों मच का प्रयोग यहाँ पे सही होगा क्योंकि दोस्तों मनी जो है ना एक अनकाउंटेबल नाउन है और मच जो है अनकाउंटेबल नाउन के साथ लगता है, जबकि मैनी काउंटेबल नाउन के साथ। तो दोस्तों मनी कैसी अनकाउंटेबल नाउन है? आप अगर ये सोच रहे हैं मनी जो है कैसे अनकाउंटेबल नाउन है, तो दोस्तों मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। क्या आपने कभी किसी को ये कहते हुए सुना है कि मेरे पास one money, two money, three money या फिर एक मनी है मेरे पास, दो मनी है मेरे पास, तीन मनी है? क्या आपने कभी सुना है दोस्तों? नहीं सुना होगा दोस्तों, क्योंकि आपने नहीं सुना, ऐसा नहीं होता है दोस्तों। इसलिए इस वर्ड को आप गिन नहीं सकते हैं, ये अनकाउंटेबल नाउन की कैटेगरी में आता है दोस्तों। कई बार देखिए कन्फ्यूज़न क्यों हो जाता है, क्योंकि मनी का मतलब होता है दोस्तों पैसा। हम सोचते हैं कि एक पैसा, दो पैसा, तीन पैसा, ऐसे तो हम कर सकते हैं, ये बात आपकी सही है, लेकिन इसके लिए अलग वर्ड है दोस्तों। देखिए वर्ड क्या है, पैसा या फिर रुपी। क्या आपने कभी किसी को ये कहते हुए सुना है दोस्तों कि एक पैसा, दो पैसा, पचास पैसा या फिर एक रुपी, दो रुपी, दस रुपी, ये दोस्तों आपने सुना होगा, क्योंकि दोस्तों ऐसा होता है। कहा जाता है इन वर्ड्स के आगे एक, दो, तीन, चार आप लगा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये काउंटेबल होती है, इसलिए दोस्तों। तो इसलिए दोस्तों समझ में आया कि हम वर्ड जो दिया हुआ है पैसा और रुपी, ये हमारा दोस्तों काउंटेबल होता है। इसके जो अंदर आता है, अब मनी जो होता है दोस्तों उसको हम नहीं काउंट कर सकते, वो अनकाउंटेबल नाउन है दोस्तों। आइए दोस्तों, अगर आपको समझ में आ गया तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, दिया हुआ है book is to the library as a chemical is to. देख लीजिए दोस्तों क्या सही आंसर होगा।
तो दोस्तों अगर आप सोच रहे हैं कि ऑप्शन नंबर ए सही होगा तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। दोस्तों जिस प्रकार बुक जो है लाइब्रेरी से संबंधित है, उसी प्रकार दोस्तों केमिकल जो होता है वो लेबरेटरी से होता है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है वो दिया हुआ हमें, the rich dash not always happy. अमीर लोग जो होते हैं ना वो हमेशा खुश नहीं रहते दोस्तों। तो दोस्तों इसमें देख लीजिए कौन सी वर्ब आएगी। दोस्तों अगर आप सोच रहे हैं ऑप्शन नंबर डी तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं दोस्तों, आर आएगी इसका। दोस्तों आर का प्रयोग उचित है क्योंकि दोस्तों द रिच जो होता है वो धनी गर्व के लोगों के बारे में बताता है, जो कि दोस्तों प्यूलर है, इसलिए हम आर का यूज़ करेंगे दोस्तों। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन दिया हुआ हमें, दिया हुआ दोस्तों question number fourteen, the mechanic dash the vehicle since Sunday morning. दोस्तों इसमें क्या सही भरेगा? अगर आप सोच रहे हैं दोस्तों ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं दोस्तों, हैज़ बीन रिपेयरिंग भरेगा। The mechanic has been repairing the vehicle since Sunday morning. दोस्तों हैज़ बीन रिपेयरिंग का प्रयोग उचित होगा क्योंकि वाक्य जो है दोस्तों प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस का है, इसीलिए ये भरेगा। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों हमारा दिया हुआ है question number fifteen, a horse is kept in a dash. घोड़ा जो है दोस्तों वो रखा जाता है कहाँ पर? आपने सुना होगा दोस्तों अस्तबल में रखा जाता है। जी जी हाँ दोस्तों, अस्तबल में रखा जाता है, उसको इंग्लिश में दोस्तों हम लोग कहते हैं स्टेबल। तो इसका आंसर जो आएगा सही स्टेबल हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? स्टेबल। स्टेबल इसका सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों अदर ऑप्शन के मतलब की दोस्तों हम बात कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर हम अदर ऑप्शन के मतलब की भी दोस्तों अगर हम बात करें तो दोस्तों दिया हुआ इसमें सेल। सेल दोस्तों एक हमारे बॉडी में उपस्थित होता है, इसको हम कोशिका कहते हैं जिसे। और कूप जो दिया हुआ है दोस्तों, कूप जो होता है इसका मतलब होता है दोस्तों खांचा कहते हैं, एक टाइप के दरबा। दोस्तों ये भी एक, एक रखा जाता है जिसमें दोस्तों यहाँ पे रैबिट और चिकन लोग को रखा जाता है, उसको कहते हैं कूप। और डेन मतलब होता है दोस्तों मांद, और स्टेबल तो बता ही चुका हूँ दोस्तों। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों हमारा पैसेज से क्वेश्चन आ गया। देखिए दोस्तों पैसेज का जो सेक्शन है वो आपको एग्ज़ाम में वो कम से कम दोस्तों आपको चार से पाँच नंबर दिलाता है, और अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी रहती है तो आप चार में से चार या फिर पाँच में से पाँच नंबर लेकर आते हैं। दोस्तों इंग्लिश में चार में से चार या पाँच में से पाँच लाना आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है दोस्तों, क्योंकि एक दो नंबर से आप रह जाते हैं और इंग्लिश में पास होना भी आपके लिए ज़रूरी होता है। तो आइए देखते हैं पहले आज के इस पैसेज को। पहले पैसेज पढ़ लेते हैं दोस्तों, उसके बाद क्वेश्चन पढ़ेंगे, फिर आंसर करेंगे। तो आइए दोस्तों पैसेज को पढ़ते हैं।
तो दोस्तों हमारा जो पैसेज में दिया हुआ है, as I write comma highly civilized human beings are flying overhead trying to kill me. दोस्तों जो यहाँ पे दिया हुआ हाईली सिविलाइज्ड ह्यूमन बींग्स दिए, इसका मतलब होता है दोस्तों उच्च सभ्य मनुष्य। क्या होता है दोस्तों? उच्च सभ्य मनुष्य। दोस्तों जिसने लिखा है वो कहते हैं एज आई राइट, जैसे मैं लिखता हूँ, जो हाईली सिविलाइज्ड ह्यूमन बींग्स हैं जिसे हम उच्च सभ्य मनुष्य कहते हैं, वो लोग ऊपर की ओर उड़ रहे हैं और जो वो हैं उनको मारने की कोशिश कर रहे हैं, ट्राइंग टू किल मी। जिन्होंने लिखा है उनको वो कह रहे हैं उनको मारने की कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं। दिया हुआ दोस्तों, they do not feel any enmity against me as an individual nor I against them. दोस्तों इनमिटी मतलब होता है दुश्मनी, अगेंस्ट मतलब होता है दोस्तों खिलाफ, इंडिविजुअल मतलब दोस्तों प्रत्येक व्यक्ति। यानी दोस्तों एक व्यक्ति के रूप में न तो केवल उन्हें मुझसे कोई दुश्मनी है और ना ही मुझे उनके प्रति। दोस्तों आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। They are only doing their duty as the saying goes. इसमें क्या है दोस्तों, वे केवल अपना कर्तव्य कर रहे हैं जैसे कि दोस्तों कहा जाता है। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दिया हुआ दोस्तों, most of them are kind hearted law abiding man who would never dream of committing a murder in private life. दोस्तों यहाँ पे दोस्तों हमारे जो काइंड हार्टेड दिया हुआ है, कह रहा है दोस्तों ज़्यादातर जो हाईली सिविलाइज्ड ह्यूमन बींग्स हैं, जो उच्च सभ्य मनुष्य हैं, वो लोग काइंड हार्टेड हैं और वो लोग लॉ अबाइडिंग है। लॉ अबाइडिंग मतलब होता है दोस्तों स्थायी कानून को जो पालन करने वाले लोग होते हैं उनको कहते हैं लॉ अबाइडिंग। यानी कि जो हाईली सिविलाइज्ड ह्यूमन बींग्स हैं उनको कहा जा रहा है वो लोग स्थायी कानून को पालन करने वाले और वो लोग काइंड हार्टेड मैन हैं, जो कि दोस्तों अपनी ज़िंदगी में, अपनी प्राइवेट लाइफ में दोस्तों वो लोग कभी स्वप्न में भी किसी को मारने की कोशिश नहीं करेंगे दोस्तों, हत्या नहीं करेंगे, स्वप्न में भी कभी नहीं सोचेंगे। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दिया दोस्तों, but if one of them succeed in blowing me to pieces he will still be able to sleep without any degree of compunction. दोस्तों कंपक्शन मतलब होता है दोस्तों पछतावा। क्या होता है दोस्तों? पछतावा करना। मतलब कि दोस्तों कह रहा है कि दोस्तों अगर उनमें से कोई सक्सेस होता है, कोई अगर उनको दोस्तों टुकड़े टुकड़े करने में अगर सफल भी हो जाता है, तब भी वह बिना किसी पछतावे के सो सकेगा दोस्तों, इसमें कह रहा है। क्योंकि दोस्तों वो लोग कह रहे हैं अपनी ड्यूटी कर रहे हैं, इसमें दिया हुआ है he is serving his country which has the power to absolve him from evil. मतलब कि दोस्तों वो अपने देश की सेवा कर रहे हैं जिसमें उसके बुराई से दूर करने की शक्ति है दोस्तों। तो दोस्तों आपका पैसेज ख़त्म होता है। दोस्तों ओवरऑल आपने जो पैसेज पढ़ा आपको ये समझ आया होगा कि हम किसकी बात कर रहे हैं दोस्तों। यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं दोस्तों हाईली सिविलाइज्ड ह्यूमन बीइंग्स के बारे में, जो उच्च सभ्य मनुष्य हैं उनके बारे में बात कर रहे हैं। वो लोग क्या हैं दोस्तों?
वो लोग लॉ अबाइडिंग है, यानी कि दोस्तों वो स्थायी कानून को पालन करने वाले लोग के बारे में यहाँ बता रहे हैं कि जो लोग अपना कर्तव्य कर रहे हैं दोस्तों, अपनी ड्यूटी कर रहे हैं दोस्तों। और ये जो पैसेज को जो इसने ऑथर ने लिखा है, उन्होंने इसे बड़े ही कटु शब्द, यानी कि दोस्तों निंदापूर्ण तरीके से इन्होंने बड़ा बताया है इसको। और ये भी बताया है कि दोस्तों ये लोग ज़्यादातर क्या थे, काइंड हार्टेड थे दोस्तों, और मतलब कि दोस्तों दयालु थे, जो कि कभी अपनी निजी ज़िंदगी में दोस्तों प्राइवेट लाइफ में उन्होंने कभी हत्या करने के बारे में अपने स्वप्न में भी नहीं सोचा दोस्तों होगा। आइए दोस्तों हमने पढ़ लिया ओवरऑल पैसेज को, तो आइए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन को। तो दोस्तों हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 16 दिया हुआ है, the people who are flying overhead are called highly civilized because they. कह रहे दोस्तों जो लोग हैं वो उड़ रहे हैं, जो हाईली सिविलाइज्ड कहलाते हैं, उच्च सब लोग कहलाते हैं, मनुष्य क्यों कहलाते हैं दोस्तों? क्योंकि दोस्तों हमने अभी पैसेज में पढ़ा दोस्तों, यहाँ पे हमने अभी पढ़ा कि वो लोग जो है ना दोस्तों, वो लोग क्या हैं, काइंड हार्टेड हैं, इसीलिए दोस्तों वो लोग कहलाते हैं हाईली सिविलाइज्ड पीपल। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दोस्तों। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर 17 दिया हुआ है, द पर्सन दिया हुआ दोस्तों question number 16, the person who succeeds in killing the author will. मतलब कि दोस्तों अगर पर्सन जो है सक्सीड हो जाए, मतलब कि सक्सेस हो जाए, सफल हो जाए ऑथर को मारने में, तो वो क्या होगा? दोस्तों हमने पढ़ा था अभी यहाँ पे पैसेज में कि अगर, अगर, अगर वो लोग if one of them succeed in blowing me to pieces he will still be able to sleep without any degree of compunction. दोस्तों हमने पढ़ा था अगर कोई इसमें से सफल भी हो जाए उनको टुकड़े टुकड़े करने में, तब भी वह बिना किसी पछतावे के सो सकेगा दोस्तों। यही हमारा आंसर होगा, बिना किसी पछतावे के। तो इसमें किसमें दिया दोस्तों, दिया हुआ इसमें ऑप्शन नंबर बी में, be without any remorse. Remorse मतलब भी दोस्तों पछतावा होता है और कंपक्शन मतलब भी दोस्तों पछतावा होता है। दोनों दोस्तों आपस में सिमिलर मीनिंग है। यानी यही होगा दोस्तों, हमने पढ़ा भी पैसेज में कि अगर वो सफल हो जाता है उनको टुकड़े टुकड़े करने में, तब भी वह दोस्तों किसी पछतावे के, बिना किसी पछतावे के सो सकेगा। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 18 दिया हुआ है, the reason why they are trying to kill the author is that. कारण क्या है ऑथर को मारने का? हमने पढ़ा दोस्तों वो तो उनकी वो था प्रवृत्ति में था दोस्तों। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा they have murderers in sorry they have murderous instincts. Instincts मतलब होता है दोस्तों प्रवृत्ति, उनके जो था जानलेवा उनकी प्रवृत्ति थी दोस्तों, हमने पढ़ा था पैसेज में। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 19 दिया हुआ हमें, in this passage the author assumes that doing one's duty to one's country. मतलब कि दोस्तों इस पैसेज में जो ऑथर ने माना है कि Doing one's duty to one's country, मतलब कि अपना कर्तव्य करना अपने देश के प्रति। क्या होगा दोस्तों? देख लीजिए आपके सामने चार ऑप्शन है। अगर आप दोस्तों सोच रहे हैं ऑप्शन नंबर बी सही है तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं दोस्तों, इसका आंसर सही होगा बी। मतलब कि दोस्तों जो पैसेज में हमने पढ़ा कि ऑथर जो मानता है कि अपने देश के प्रति कर्तव्य करना, वो क्या करता है दोस्तों, हमें दोष मुक्त करता है दोस्तों। क्या करता है दोस्तों? दोष मुक्त करता है। एक्सोनरेट मतलब होता है दोस्तों दोष मुक्त करता है पर्सन को of his act of killing, मारने के कार्य का हमें दोष मुक्त कर देता है। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी दिए हुए हमें, what is the author's attitude to the way of civilized societies. मतलब का ऑथर का कहने का जो तरीका इसमें क्या है, जो सिविलाइज्ड सोसाइटी है वहाँ पे कहने का तरीका क्या है। हमने दोस्तों पढ़ा था पैसेज में कि जो ऑथर हैं वो इस पैसेज को बड़े ही कटु शब्द यूज़ करके बता रहे हैं, बड़े ही निंदापूर्ण तरीके से बता रहे हैं, जो कि अभी हमने बताया था दोस्तों। इसको इंग्लिश में दोस्तों सरकास्टिक कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? सरकास्टिक। इसका जो आंसर हो जाएगा सरकास्टिक हो जाएगा, मतलब कि निंदापूर्ण। क्या हो जाएगा दोस्तों? निंदापूर्ण, कटु शब्द जिन्होंने इन्होंने यूज़ किए थे। अगर दोस्तों हम इसके और जो मतलब दिए हैं उसके भी हम बात कर लेते हैं दोस्तों। इनडिफरेंट मतलब होता है दोस्तों उदासीन। क्या होता है दोस्तों? उदासीन। और दोस्तों हॉस्टाइल मतलब होता है दोस्तों शत्रुतापूर्ण। और कैजुअल मतलब होता है दोस्तों आकस्मिक। क्या होता है दोस्तों? आकस्मिक। दोस्तों आज की वीडियो जो है यहीं समाप्त होती है। दोस्तों आप ज़रूर हमें कमेंट्स करें कि आपके इस 20 क्वेश्चन में से कितने सही हुए और कितने गलत हुए। जो भी आए दोस्तों हमारे 0.25 की मार्किंग रहती है, अगर गलत होता है उसको करके दोस्तों आप बताएँ कि आपका कितना सही हुआ। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर बताएं कमेंट्स पे। जय हिंद दोस्तों।